असकार फिरेंट स्वागत है आपका इस यूट्यूब सेनल में तो सेकेंड बैच यानि कि यूपी प्लीस उन्चास पांसों वाटशनट के जो सेकेंड बैच वाले अभ्यरती हैं सेकेंड बैच वाले जो बैच के बच्चे हैं उनके लिए बहुत बड़ी खुसकबरी बता दूँगा आपका Official Notice जारी हो चुका है आपका Medical Start कबसे होगा उसके लिए बता दिया गया कि आपका Medical कबसे होगा आपकी JTC कबसे होगी आपका RTC कबसे होगा ठीक है सारी चीजे इसमें बता दिया गया कि आपका JTC, RTC और आपका medical perichard कब से start होगा, सारी चीज़े बता गई है, आपको कितने बच्चे जाएंगे, इसमें ये भी बता दिया गया है, तो इसमें कोई भी आपको tension नहीं लेना है, ये बिल्कुल official notice है, इसके लिए आपको भी tension नहीं लेना है, कि notice fake हो ऐसी, कुछ ऐसा कुछ भी नही माई को है, इसके बाद आपका, जो मैंने वीडियो आपको बता दिया, 11 माई का आपका जो पुलिस का final P.O.P है, इसके बाद से जो उसके पहले-पहले आपका medical हो जाएगा, तो जी बिल्कुल पहले ही होरा, कब से होरा ओडेट में इस वीडियो में बताऊंगा, और आपका प्राइब नहीं किया है, तो प्लीज लाइक किजिए, सब्सक्राइब किजिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ इस फैमिल वीडियो से जूड़े जाएए, बेल आइकन भी ओन किलिजिए, ताकि जब भी लेटेस्ट वीडियो अप्लोड किजा तो उसका इसमें सब्सक्राइब के लिए बताया गया है कि क्या-क्या है, सब्सक्राइब को दिखाता हूँ, कि यहाँ प्यते कि आपके पत्र संख्या P.R.P.B.1 जो यह आप यहाँ आप से खुच से पढ़ सकते हैं, दिनांगा ठाइज अगस 2020 द्वारा आरच्छी नागरिक पुलि कराया गया था, तदक्रम में चैनित अभ्यर्तियों का संबंधित जनपदों द्वारा अग्रेतर करवाही करते हुए, उपयूत अभ्यर्तियों का आधार भूत प्रसिशचर 3.11 से प्राइब में, आधार भूत का मतलब जो है आपका RTC, ठीक है, आपका RTC, ZTC जो भी है, 3. 3.9 से आपका start हो गया था, ठीक है, अब इसके बाद जो आगे पैरा में बताया जारा है कि उलेखनी है कि आरच्छी नागरिक पुलिस यों, आरच्छी प्रादेशिक आरंड कांस्टे बुलरी के स्पदों पर सीधी भरती, अक्टूबर 2018 के अंतरगत, चैनित अभ्यर्तिय मेशे, दूती इशरण है तू, आरच्छी नागरिक पुलिस के 14,000 बेरतियों के संबन्द में अग्रेतर कारवाई है तू, पुलिस महानेदेशक उत्तरपदेश महोदय अनुमोदन निन्नवत प्राप्त हुआ, ठीक है, ये जो अनुमोदन है, पुलिस महानेदेशक के द् इतने भेज रहे हैं, 14 के, वीडियो इसके लिए बहुत सारी आपको मिली थी, कि 14 के बच्चे नहीं जाएंगे, इसमें पूरा बच्चे जाएंगे, जीतने भी है, 35 के, 35,000 जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, भरती बोड का डिसिजन कोई नहीं जानता कि कब कैसा डिसि उनके लिए भी कोई भी बीचायर नहीं कियागा है, तो आप लोग जो अपना धरना है, अपना जो ट्विटर अभियान है, उसको बंद नहीं किजिएका, ट्विटर अभियान को दरी रखियेका, तिस्ते की और भी जल्दी प्रडाम इसमें आपका पाजिटिव देखने को मिलेगा, क्योंकि आपको पता है कि आपके पास जो भरती बोड है, उसके पास ट्रेनिंग कराने की छमता 23,000 से जादा है, बट फिर 14,000 बुलाने का क्या मकसद है, वो कुछ समझ नहीं आ रहे है, तो बच्चों के साथ फिर भी नाइन शाफी हो रही है, पर फिर भी बहुत खुसकबरी की बात है, कि कम सकम 14,000 बच्चे हमारे 14,000 भाई बेन दुबारा, फिर उनका जो है मेडिकल कराई जाएगा, ठीक है, और बाकि जो बच्चे है, उनके लिए भी थोड़ा सा दूख वाली बात है, कि उनका अभी जो वेटिंग टाइन हो जादा हो गया, ठीक है, आगे जो इसमें और बताए, ज़र मैं आपको वो दिखा के सारे चीजें क्लियर पहले करा लूँ, कि चिकित्सा परिश्चर या सत्यापन जो होता है, वो 3321, यानि कि 30 मार्च से प्रारम होने का इसमें डेट दे दिया गया है, और इसमें आपका ZTC, जो JTC है, वो JTC के आपको करा दिये जाएगा, इसके बाद है, आपका आधार बूत यानि कि RTC, जो आपका है 14 जून से स्टार्ट होगा, ये सारी चीजें इसमें बता दिये गया है, आगे जो इसमें है, वो क्या बताए, ज़र मैं को बता दूँ, पहराश शेवन में, अता निर्देशा नु आपसार आरक्षी नागरिक पुलिस सेवं आरक्षी प्रदेशिक आरंड कांस्टेबलूरी के पदों पर सीधी भरती, अक्टूबर 2018 के अंतरगत चैनित अभरतियों में से, दूती इचरण में आरक्षी नागरिक पुलिस के 14,000, यहां पर देख पार हैं 14,000 अभरतियों, जो चैनित सूची है, ठीक है, इनकी जो चैनित सूची के वरिश्रिता क्रम में जो की मेरिट के अधर पर पहले भी बुलाया गया था, ठीक है, मेरिट वेसिस पे पहले भी बुलाया गया था, और दुबारा भी फिर क्या बता रहे हैं, दुबारा फिर उनके मेरिट के वेस उन्हीं के वेसिस पे फिर 14 जार बच्चों को बुलाया जाएगा बाकी जो बचे हैं उनका अभी कुछ इसमें बताया नहीं गिया है उन्हें अभी खेवल वेट ही करना है तो इसमें बताया जा रहा है कि सूची के क्रम में आरच्छी नागरिक पुलिश पुरूसों या महिलाहों का अलग-अलग चैन प्रडाम प्रारू पानुशार अभ्यर्ति के ग्रिह जनपदवार रैंक वार रिलिंग वार सौर्टिंग करके जनपदवार बुल्कलेट बनाकर दोदो प्रतियों में हाड कापी तथा चैन बारवाई की जा सके बात को समझ पाएं क्या काज आ भया इसमें बता है यह चॉदर के बते हैं और उसकी दो प्रती जो है वो भेज़े, कहां पे भेज़े, पुलिश मुख्यालाय को आपको भेजना है, आपको ने भेजना है, यह भरती बोर्ड का काम है, सोरी आप अपने पर ना लिजएगा, यह भरती बोर्ड को बताया जारा है, निर्देश दिया गया है, भरती बोर् क्लियर है बाकी अधि कोई आपका शवाल हो तो भी आप हमें से पूछ सकते हैं तो इसके लिए वो कह रहा है कि जनपदवार, ग्रैंक वार, जो लिंग वार है उनका जो साउटिंग कीजिए फिर लिश्ट जैसे बनाया थे पिछली बार सेम लिश्ट बनाईए और फिल इस प्रिचर रोगा उसके बाद आपका चरुट सत्य अपनाया नहीं कि पुलिस जो वेरिफिकेशन होता है उसकी बात कर रहा है फिर जेटिसी आपका डेट दिया है 17 मई का और आपका आर्टिस्ट का जो डेट दिया है वो 14 जून का ठीक है ये दोनों चीज़े क्लियर हो गई कीज़ेगा बस आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट विजुशार तत्युक्त नमस्कार थैंक्यू जहिन जङए अटना था तत्यू है झाल झाल झाल